हेलो एवरीवन, कैसे हो आप? आई आप सही होंगे। अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, क्योंकि हर किसी का काम आसान हो जाएगा। इन करेलों को अगर हम दो घंटे पहले ही नमक लगा के रखते थे पहले, या फिर हर रात भर हम नमक लगा के रख देते थे ताकि हम सुबह उनको, अगर हम नमक लगा के रखते हैं तो वो पानी छोड़ देते हैं, या फिर हम उन्हें वॉश करते हैं तो उनमें कड़वापन रह जाता है। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे इनमें कड़वापन बिल्कुल भी नहीं रहेगा। आई गारंटीड, आप इसे बना के देखिए और इनमें बिल्कुल भी कड़वापन नहीं रहेगा। नमक के साथ हम लगाते हैं तो उसमें पानी रह जाता है और थोड़ा सा मॉइस्चर होने के बाद वो थोड़ा सा कड़वापन छोड़ देते हैं। इसमें आपको ऐसी शिकायत बिल्कुल भी नहीं मिलेगी। हम इनके ऊपर की स्किन उतार देंगे। और देखिए ये थोड़ा सा ख़राब हुआ है, ये थोड़ा पीला हो रहा है। इसमें ऊपर की हम स्किन को यूज कर लेंगे और बाकी को हम यूज नहीं करेंगे। ये करेला कुछ ज़्यादा ही पक गया, इसलिए हम इसे अलग रख देंगे और बाकी को इसी तरह हम स्किन निकाल देंगे। और फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि करेले को कितना हमें एक मिनट फ्राई करना है और प्याज को कितना फ्राई करना है, नमक हमने किस स्टेज पर डालना है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। और इसमें नमक और प्याज का सबसे ज़्यादा ही रोल है। प्याज को हमें अच्छे तरीके से भूनना है और नमक को भी किस स्टेज पर डालना है, वो सारी टिप्स मैं आपको बताऊंगी ताकि आपके करेले बिल्कुल भी जो वो है कड़वे नहीं बने। तो हमें इसमें मैंने सारे वो परत को निकाल लिया है। अब मैं सारे करेलों में चीरा लगा रही हूँ और इसके जो पके हुए सीड्स होते हैं वो उनको हम निकाल देंगे और जो कच्चे सीड्स हैं या फिर हम हथेली की हेल्प से या फिर उंगलियों की फिंगर से हेल्प से हम देख लेंगे, या फिर आपको निकालते समय भी पता चल जाएगा कि कौन से सीड्स हमारे पके हुए हैं या फिर कौन से कच्चे हैं। अगर कच्चे होंगे तो हम उनको भी फ्राई कर लेंगे और जो पके हुए होंगे हम उनको बाहर निकाल देंगे क्योंकि उनका टेस्ट अच्छा नहीं आता। और देखिए फ्रेंड्स, इसके सीड्स पके हुए थे तो मैंने इनको अलग कर दिया। ये थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि ये बहुत अंदर तक जमे होते हैं, तो आप नाखूनों की हेल्प से इनको या फिर चाकू की हेल्प से भी इनको निकाल सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसके बीज तो जो हैं वो थोड़े से सॉफ्ट हैं, इनको आप इसे फिंगर की हेल्प से देख सकते हैं कि ये बिल्कुल ज़्यादा सॉफ्ट हैं और मैं इनको यूज में ले लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, हमें इनको अलग से निकाल देंगे और जो पके हुए सीड्स हैं उनको भी अलग से निकाल देंगे। अब हम सारे सीड्स को ऐसे ही एक एक करके, और देखिए फ्रेंड्स इसके तो आपको क्लियरली दिख ही जाएंगे। बिल्कुल ऐसे ही सीड्स को लेना है हमें जो हमें फ्राई करना है। और ये देखिए बिल्कुल मैश हो जाएंगे, आपको अलग से ही पता चल जाएगा कि आपके सीड्स ये खाने के लायक हैं या फिर नहीं है। जो हार्ड है उनको अलग निकाल देना और जो नरम है उनको हम यूज में ले लेंगे। मैंने सारों को चीरा लगा दिया है, उनके सारे सीड्स निकाल दिए। हम इनको बीच में से कट कर लेंगे। अगर आपको बीच में से नहीं कट करना तो आप मत कीजिए, और आप इनको भर के भी बना सकते हैं। मैं बिना भरे ही बना रही हूँ। और ये कुछ ज़्यादा ही लंबे थे इसलिए मैंने थोड़े से कट कर लिए और प्याज़ों को भी मैंने लंबा लंबा कट कर लिया है। अब हम इनको फ्राई करेंगे। मैंने लिया है कढ़ाई, कढ़ाई में मैंने तेल डाला है और इनको हम डीप फ्राई करेंगे अच्छे तरीके से। अब हमें ध्यान ये देना है कि हमें कितनी मिनट तक इनको फ्राई करना है।
मैंने एक एक करके इनको छोड़ दिया है तेल में। अब हम देखिए फ्रेंड्स, ये ग्रीन थे और बिल्कुल गोल्डन फ्राई हो चुके हैं ये। अभी गोल्डन ब्राउन तक ही हमें इस स्टेज तक ही इनको भूनना है। देखिए ये थोड़े थोड़े गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। मुझे इनको 12 मिनट हो चुकी है भूनते हुए। आप पेशेंस रखिए, ये नहीं है कि पाँच मिनट इनको भूना और ये सोचने लगे कि ये तो ब्राउन हो ही नहीं रहे। आप इनको आराम से, और फ्लेम मेरी तेज़ी है तो आप मीडियम या फिर लो नहीं रखें, आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। मैंने फ्लेम को हाई ही रखा है। और देखिए थोड़े थोड़े गोल्डन होने लग गए हैं और अब हमें पता चल गया है कि ये गोल्डन होने वाले हैं, तो हम इसे कड़छी को हिलाते रहेंगे बार बार। और देखिए फ्रेंड्स, इसी स्टेज तक हमें भूनना है। ये बिल्कुल अपना रंग बदल चुके हैं। अब हमें ये येलो के शेप में हो चुके हैं या फिर गोल्डन बोल सकते हैं इनको। बिल्कुल आपको अलग से ही पता चल जाएगा कि इनका कलर है जो वो बिल्कुल अलग हो चुका है। अब हम जो छिलके उतारे थे, हमने जो ऊपर की परत उतारी थी, उनको भी हम तेल में अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे। इनको भी बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। इसको मैंने सात से आठ मिनट तक फ्राई किया है। अगर हमारे करेले अच्छे तरीके से भुन जाए या फिर प्याज भी अच्छे तरीके से और इन भुन जाए तो बहुत ज़्यादा डिलीशियस लगते हैं खाने में। और ये रेसिपी इतनी दमदार है ना, आपको मज़ा आ जाएगा खाने में। हम जयपुर गए हुए थे और जयपुर पहले मैं भी नमक लगा के ही रखी थी और जयपुर में गए तब उन्होंने पहले नमक लगा के नहीं रखा और इंस्टेंट हमें करेले की सब्ज़ी बना के दिखाई और वो इतनी लाजवाब थी ना, तब के बाद मैं करेलों में नमक लगा के कभी नहीं रखती। इंस्टेंट बनाती हूँ तभी की तभी बना लेती हूँ और इतने यमी बनते हैं ना बहुत ज़्यादा। तो आप ये रेसिपी ट्राई कीजिए और बताना ज़रूर। और देखिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल आठ मिनट के बाद ये फ्राई हो चुकी हैं। ये बिल्कुल ही सिकुड़ के थोड़े से हो जाएँगे और आपको अलग से ही पता चल जाएगा, इसके सीड्स भी हमारे ब्राउन हो हो जाएँगे। तो इसी स्टेज तक हमें इनको फ्राई करना है। और जो एक्स्ट्रा तेल है हमें कड़छी की हेल्प से या फिर आप किसी भी पलटे के हेल्प से इसको अलग कर सकती हैं तेल को। अब मैं, अब ऑयल गर्म है, आप इसे ध्यान से करना। मैं बिल्कुल स्लो कर ली, कर रही हूँ, बस थोड़ा सा स्पीड को मैंने हाई किया है, इसमें थोड़ा सा ज़्यादा कर ली है मैंने इसकी स्पीड। तो मैंने रखा है ये एक एक से डेढ़ चम्मच मैंने ऑयल रखा है, उसमें हम जीरा छोड़ देंगे। मैंने एक चम्मच ही जीरा लिया है और प्याज जो हमने लंबे लंबे कट किए थे उनको हम अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, जो हमने जीरा लिया था, प्याज हमें इस स्टेज तक भूनने हैं ताकि वो गोल्डन हो जाए, क्योंकि करेले और प्याज का ऐसा मिक्सचर होता है ना, अगर हमारे प्याज थोड़े से कच्चे रह गए तो करेले चाहे कितने भी भुने हुए हों या करारे हों तो हमारे करेलों में वो मज़ा नहीं आता। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इनको भुना है आठ से नौ मिनट के आसपास मैंने इनको भुना है।
तो ये बिल्कुल ब्राउन हो चुके हैं और इसी स्टेज तक हमें इनको भूनना है। अभी हम डालेंगे इसमें मसाले। हमें नमक नहीं डालना, पहले नमक हम लास्ट में डालेंगे और बताऊंगी ज़रूर कि नमक कब डालना है। मैं इसमें वही हमारे बेसिक से मसाले, मैं ज़्यादा मसाले यूज नहीं करती, आपको तो पता ही है मेरी सब्ज़ी में रेगुलर सब्ज़ी हम बनाते हैं। मैंने इसमें सिर्फ लाल मिर्च और हल्दी डाली है। हल्दी मैंने दो चम्मच और लाल मिर्च मैंने तीन चम्मच डाली है। और अगर आप ज़्यादा स्पाइसी खाना चाहते हैं तो आप इससे ज़्यादा मिर्च भी डाल सकते हैं या फिर हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। हमारे मसाले जले ना, इसलिए मैंने थोड़ा सा हथेली पे सिर्फ दो चार बूंदों को लेके मैंने उस पर डाल दिया है। थोड़ी सी दो घूंट मैंने उसमें डाल दिया ताकि हमारे मसाले जो अच्छे तरीके से कुक हो जाए। और जो हमने पानी डाला है हथेली की हेल्प से थोड़ा सा दो घूंट के आसपास, उनको वो थोड़ा सा भी मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए, हमें अच्छे तरीके से पका लेना है उस पानी को। और अभी हमारा पानी पक चुका है। अभी हम इसी स्टेज पे डालेंगे करेले जो हमने फ्राई किए थे। करेलों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इनको भी हम दो या तीन मिनट के लिए पका लेंगे ताकि जो मिर्च या हल्दी है उनका अच्छे तरीके से फ्लेवर आ जाए। मैंने दो मिनट के बाद कुक करने के बाद इसमें नमक डाला है। थोड़ा सा हम नमक ज़्यादा डालेंगे, नॉर्मल सब्जी में हम जितना डालते हैं उससे थोड़ा सा ज़्यादा डालना आप, बस थोड़ा सा हम ज़्यादा डालेंगे। मैंने तीन चम्मच के आसपास इसमें नमक डाला है। और देखिए फ्रेंड्स, हमारी डिलीशियस और लाजवाब सब्जी बनके तैयार हो जाएगी। आप ये रेसिपी ट्राई करना और बताना ज़रूर कि ये आपको रेसिपी कैसी लगी। यकीन मानिए आप इस रेसिपी के फ़ैन हो जाएंगे जो भी खाएगा। और मैं इसमें थोड़ा सा होल कर रही हूँ ताकि जो हमारा एक्सेस ऑयल है, वैसे तो नहीं होगा क्योंकि मैंने एक्सेस ऑयल को निकाल दिया था, जो भी एक्सेस ऑयल है वो हमारा गड्ढे में आ जाएगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो please like share and subscribe. ऐसे।